Hi I am Aryan. आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने सीखा PRESENT INDEFINITE TENSE का अफर्मेटिव सेंटेंस, जैसे मैं जाता हूँ आई गो। निगेटिव सेंटेंस मैं नहीं जाता हूँ I do not go या I don't go. अब हम सीखने जा रहे हैं क्या वाले सेंटेंस यानी INTERROGATIVE SENTENCE, प्रश्नवाचक सेंटेंस। क्या मैं जाता हूँ और क्या मैं नहीं जाता हूँ, क्या वाले सेंटेंस जिसमें क्या पहले आए। दोस्तों आपको एक और चीज़ बता दें, क्या वाले सेंटेंस में क्या अगर पहले आए, सेंटेंस के सबसे पहले आए तो क्या के लिए वाट का प्रयोग नहीं करते हैं, उसकी जगह पर हम लोग हेल्पिंग वर्ब को आगे कर लेते हैं। तो हमारा आज का टॉपिक है PRESENT INDEFINITE TENSE का INTERROGATIVE SENTENCE, जिसकी पहचान है क्या ता है, क्या ती है, क्या ते है, और इसका फॉर्मूला है। सबसे पहले do does लिखेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब वन और उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो एक सेंटेंस लेते हैं। तो मेरा पहला सेंटेंस है क्या मैं खाता हूँ। तो सबसे पहले do does लगाएंगे। आपको पता है कि यहाँ पर क्या सेंटेंस, क्या मैं खाता हूँ। मैं, मैं का इंग्लिश क्या होता है, आई होता है, और हमें पता है आई we you दे के साथ क्या लगता है, डू। तो यहाँ क्या लगाएंगे, फॉर्मूला के अनुसार सबसे पहले डू लगाएंगे, तो डू लिख दिए। उसके बाद क्या है, सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है, मैं, मैं का आई हुआ। उसके बाद क्या लिखना है, वर्ब। खाना का क्या होता है, ईट। तो मेरा सेंटेंस बन गया do I eat. और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, तो मेरा सेंटेंस बन गया क्या मैं खाता हूँ, do I eat. और एक सेंटेंस ले लेते हैं ऑब्जेक्ट वाला, क्या मैं आम खाता हूँ। तो सबसे पहले do does लगाना है। आपको पता है आई we you दे के साथ डू लगता है। यहाँ पर क्या है, क्या मैं खाता हूँ, मैं है, मैं का इंग्लिश में आई बोलते हैं, यानी यहाँ पर सबसे पहले डू लगेगा। तो यहाँ पर डू लगाएंगे। सबसे पहले डू लिख दिए फॉर्मूला के अनुसार। फॉर्मूला में क्या है, सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट क्या होता है, हम तुम ये वो। तो यहाँ पर क्या है, मैं है, मैं का इंग्लिश आई हुआ, do I. उसके बाद क्या लिखना है, वर्ब लिखना है। वर्ब क्या है, कोई भी काम, खाना पीना, आना जाना। यहाँ पर क्या है, खाना, खाना का इंग्लिश ईट हुआ, do I eat. उसके बाद क्या लिखना है, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट मतलब जो बच गया, तो यहाँ पर क्या बचा, आम। आम का इंग्लिश क्या होगा, मैंगो। मेरा सेंटेंस बन गया do I eat mango, क्या मैं आम खाता हूँ, do I eat mango. तो अगला सेंटेंस लेते हैं, क्या तुम जाते हो। फॉर्मूला देखेंगे, do does लगाना है सबसे पहले। तो यहाँ पर क्या है सेंटेंस, क्या तुम जाते हो। हमें पता है आई we you दे के साथ डू लगता है। यहाँ पर तुम है, तुम का इंग्लिश क्या होता है, यू, यानी यहाँ पर सबसे पहले डू लगाएंगे, डू लगा दिए। उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है, आई we you दे, यानी यहाँ पर क्या है सब्जेक्ट? तुम। तुम का इंग्लिश क्या होगा? यू, यहाँ यू लिख दिए, do you. उसके बाद क्या है? वर्ब लिखना है फॉर्मूला के अनुसार। वर्ब क्या है? जाना। जाना का इंग्लिश क्या होगा? गो। मेरा सेंटेंस बना do you go, क्या तुम जाते हो? Do you go. और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो मेरा सेंटेंस बन गया do you go. अब एक ऑब्जेक्ट वाला सेंटेंस ले लेते हैं, क्या तुम घर जाते हो। तो फॉर्मूला हम देखेंगे, सबसे पहले do does लगाना है। Do does लगाना है, यहाँ पर क्या है? तुम है, जिसका इंग्लिश you होता है और हमें पता है आई we you दे के साथ डू लगता है, तो यहाँ सबसे पहले डू लगा दिए। उसके बाद क्या लिखना है? सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है? यहाँ पर तुम, जिसका इंग्लिश you होगा, डू के बाद यू लिख दिए। उसके बाद क्या लिखना है? वर्ब। जाना का इंग्लिश क्या होगा? गो, गो लिख दिए। उसके बाद क्या लिखना है? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या है? जिस पर वर्ब का असर पड़ता है। कहाँ जाना है? घर, यानी यहाँ पर घर, घर का इंग्लिश लिखेंगे होम। तो मेरा सेंटेंस बन गया, क्या तुम घर जाते हो? Do you go home. एक और सेंटेंस ले लेते हैं, क्या हम पढ़ते हैं। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले do does लगाना है और यहाँ पर क्या है? हम, यानी हम का इंग्लिश होता है वी, और हमें पता है आई we you दे के साथ डू लगता है, तो सबसे पहले डू लगा देंगे। सबसे पहले डू लिखें, उसके बाद क्या लिखना है? सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है? हम, तुम, ये, वो। यहाँ पर क्या है? हम, जिसका इंग्लिश क्या होगा? We. Do के बाद वी लिखेंगे। उसके बाद क्या लिखना है? वर्ब लिखना है। वर्ब क्या है? आना जाना, खाना पीना, यानी कोई भी काम। यहाँ पर क्या है? पढ़ना। पढ़ना का इंग्लिश क्या होगा? रीड। यहाँ पर रीड लिख दिए, do we read, और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है, तो मेरा सेंटेंस बन गया, क्या हम पढ़ते हैं? Do we read. अब एक ऑब्जेक्ट वाला सेंटेंस ले लेते हैं, क्या हम किताब पढ़ते हैं। अभी हमने बनाया क्या हम पढ़ते हैं का do we read, जिसमें सबसे पहले do does लगाएं, उसके बाद सब्जेक्ट लगाएं, उसके बाद वर्ब लगाएं। अब इसमें ऑब्जेक्ट लगाएंगे, क्या हम किताब पढ़ते हैं, do we read लिख दिए और उसके बाद ऑब्जेक्ट लगाना। ऑब्जेक्ट क्या है? जिसमें वर्ब का असर पड़ता है। वर्ब क्या है? काम। काम क्या है? पढ़ना। क्या पढ़ते हैं? किताब। किताब ही हमारा ऑब्जेक्ट है। Do we read, उसके बाद बुक लिख देना है। मेरा सेंटेंस बन गया do we read book, क्या हम किताब पढ़ते हैं? Do we read book. Last वाला सेंटेंस देख लेते हैं जिसमें डू लगता है, तो मेरा सेंटेंस है क्या वे दौड़ते हैं। तो सबसे पहले क्या लगाना है? Do does लगाना है। यहाँ पर क्या है सेंटेंस? वे। वे क्या इंग्लिश क्या होता है? दे, और हमें पता है आई we you दे के साथ डू लगता है, तो सबसे पहले डू लगा दिए। उसके बाद क्या लिखना है? सब्जेक्ट। यहाँ सब्जेक्ट क्या है? वे, जिसका इंग्लिश होगा दे, दे लिख दिए, डू के बाद दे। उसके बाद क्या है? वर्ब लिखना है। वर्ब क्या है? दौड़ना। दौड़ना का इंग्लिश क्या होगा? रन।
Do they run. और यहाँ पर कुछ भी ऑब्जेक्ट नहीं है तो मेरा सेंटेंस बन गया क्या वे दौड़ते हैं, do they run. तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और क्या और नहीं वाले सेंटेंस बनाते हैं, यानी निगेटिव INTERROGATIVE SENTENCE। इसमें क्या और नहीं एक साथ आए तो मेरा फॉर्मूला है, सबसे पहले do does लगाना है और उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, उसके बाद वर्ब और उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो एक सेंटेंस लेते हैं, क्या मैं नहीं खाता हूँ। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले do does लिखना है। यहाँ पर क्या है, मैं, मैं का इंग्लिश क्या होता है, आई, और हमें पता है आई वी यू दे के साथ डू लगता है, तो सबसे पहले डू लिख देंगे। उसके बाद क्या लिखना है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या होगा, मैं का आई होगा, डू के बाद आई लिखे। उसके बाद फॉर्मूला में नॉट है, डू आई, उसके बाद नॉट लिख दिए। उसके बाद वर्ब लिखना है, खाना का इंग्लिश क्या होता है, ईट, ईट लिख दिए। और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो मेरा सेंटेंस बन गया क्या मैं नहीं खाता हूँ, डू आई नॉट ईट। आपको इजी तरीका में सीखना है। क्या मैं खाता हूँ का सेंटेंस बना था डू आई ईट। क्या मैं नहीं खाता हूँ का डू लिखेंगे पहले, आई दूसरे नंबर पर, तीसरे नंबर पर नॉट लगाना है और ईट लिख देना है, डू आई नॉट ईट। एक और सेंटेंस लेते हैं, क्या नहीं वाले, यानी INTERROGATIVE NEGATIVE SENTENCE। तो मेरा सेंटेंस है क्या तुम नहीं जाते हो। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले do does लगाना है। Do does में क्या लगेगा इसको पता करने के लिए सेंटेंस देखेंगे। सेंटेंस में क्या है, तुम, तुम का इंग्लिश क्या होता है, यू। और हमें पता है रूल्स के अनुसार आई वी यू दे के साथ डू लगता है, तो सबसे पहले डू लिखेंगे। यहाँ सबसे पहले डू लिख दिए, उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है, तुम, तुम का इंग्लिश क्या होगा, यू। डू के बाद यू लिखें, उसके बाद फॉर्मूला के अनुसार नॉट लिखना है, नॉट लिख दिए। उसके बाद वर्ब लिखना है, वर्ब क्या है, जाना। जाना का इंग्लिश क्या होगा, गो, गो लिख दिए। यहाँ, यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो मेरा सेंटेंस बन गया क्या तुम नहीं जाते हो, डू यू नॉट गो। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, जो नॉर्मल सेंटेंस है उसके तीसरे नंबर पर नॉट लगा देना है नहीं वाले सेंटेंस में। जैसे क्या हम पढ़ते हैं, डू वी रीड, और नहीं वाले सेंटेंस में क्या हम नहीं पढ़ते हैं, डू वी, और तीसरे नंबर पर नॉट और रीड बन जाएगा डू वी नॉट रीड। और एक सेंटेंस ले लेते हैं, क्या वे दौड़ते हैं, डू दे रन, और नहीं वाले सेंटेंस में क्या वे नहीं दौड़ते हैं, डू दे, और तीसरे नंबर पर नॉट और run, do they not run.
अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं और कुछ डज वाला सेंटेंस बना लेते हैं। हमें पता है ही सी नेम it के साथ डज का प्रयोग होता है। एक सेंटेंस लेते हैं, क्या वह खाता है। फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले do does लगाना है। यहाँ पर क्या लगेगा, यहाँ पर क्या है, वह, वह का इंग्लिश क्या होता है, ही, और ही सी नेम it के साथ क्या लगता है, डज। तो सबसे पहले डज लगाएंगे, फॉर्मूला के अनुसार डज लिखे। उसके बाद क्या लगाना है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है, ही, वह, यहाँ पर ही लिख दिए, वह का इंग्लिश ही। उसके बाद क्या लगाना है, वर्ब क्या है, खाना। खाना का इंग्लिश क्या होगा, it. It लिख दिए, मेरा सेंटेंस बन गया डज ही it. क्या हुआ, खाता है, डज ही it. और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो मेरा सेंटेंस बना डज ही it. एक सेंटेंस लेते हैं, क्या वह खाती है। खाती है से पता चल रहा है किसी लड़की के लिए है, तो यहाँ वह का इंग्लिश ही ना लगा के सी होगा। वह अगर खाता है तो ही लगाएंगे और अगर खाती है तो वह का इंग्लिश सी होगा। तो सबसे पहले फॉर्मूला देखेंगे, फॉर्मूला में क्या है, do does लगाना है। यहाँ पर क्या लगेगा, सबसे पहले डज लगेगा क्योंकि सी के साथ डज लगता है। सबसे पहले डज लगा दिया। उसके बाद क्या लिखना है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट सब्जेक्ट वह का सी हुआ, सी, डज के बाद सी लिख दिया। उसके बाद खाना, खाना का इंग्लिश क्या होगा, जो कि वर्ब है, it. Does she eat, क्या हुआ, खाती है, डज she it. एक और सेंटेंस ले लेते हैं, क्या राम दौड़ता है। तो सबसे पहले क्या लिखना है, do does लगाना है। एक नाम के साथ क्या लगता है, डज लगता है, तो सबसे पहले डज लिख दिए। उसके बाद क्या लिखना है, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट यहाँ क्या है, नाम है। क्या नाम है, राम। राम का राम ही लिखा है, डज के बाद राम लिखे। उसके बाद क्या लिखना है, वर्ब लिखना है। वर्ब क्या है, दौड़ना। दौड़ना का इंग्लिश क्या होगा, रन। तो लिख दिए रन। डज राम रन, क्या राम दौड़ता है, सेंटेंस बना डज राम रन। और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो मेरा सेंटेंस बन गया डज राम रन। एक नाम के साथ डज लगता है और एक से ज़्यादा नाम के साथ डू लगता है। जैसे क्या राम जाता है, डज राम गो। और एक से ज़्यादा नाम हो, क्या राम और श्याम जाता है, तो फॉर्मूला देखेंगे, सबसे पहले do does लगाएंगे। तो यहाँ क्या है, नाम है, नाम के साथ क्या लगता है, डज लगता है। लेकिन यहाँ एक से ज़्यादा नाम है तो सबसे पहले डू लगाएंगे क्योंकि राम और श्याम एक से ज़्यादा नाम के साथ डू लगता है। तो सबसे पहले डू लिख दिए। उसके बाद सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है, नाम है। नाम क्या है, राम और श्याम, इसको लिख देंगे राम एंड श्याम, सब्जेक्ट मेरा हो गया। उसके बाद क्या है, वर्ब है। वर्ब क्या है, जाना। जाना का इंग्लिश क्या होगा, गो। गो लिख दिए, मेरा सेंटेंस बन गया do Ram and Shyam go. और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है तो मेरा सेंटेंस था क्या राम और श्याम जाता है, मेरा इंग्लिश में सेंटेंस बन गया do Ram and Shyam go.
अब कुछ नहीं वाले सेंटेंस बना लेते हैं। क्या वह खाता है का सेंटेंस बना है डज he eat. तो क्या वह नहीं खाता है का बनाएंगे डज he, और तीसरे नंबर पर नॉट लिख देंगे और eat, does he not eat. एक फॉर्मूला के अनुसार देख लेते हैं। तो सबसे पहले फॉर्मूला में क्या होगा, do does होगा, उसके बाद क्या होगा, सब्जेक्ट होगा, उसके बाद क्या होगा, नॉट होगा, उसके बाद क्या होगा, वर्ब, और उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा। तो मेरा सेंटेंस है क्या वह नहीं खाता है। तो सबसे पहले do does लगाएंगे। यहाँ पर क्या है, वह है, वह यानी ही, ही के लिए डज लगता है। सबसे पहले डज लिख दिए, उसके बाद सब्जेक्ट लिखाएगा। सब्जेक्ट क्या है, वह, वह का इंग्लिश ही लिख दिए, डज के बाद ही लिखाएगा। उसके बाद क्या लिखना है, नॉट लिखना है, फॉर्मूला के अनुसार नॉट लिख दिए। उसके बाद वर्ब लिखना है, खाना का इंग्लिश होगा it, does he not, उसके बाद इट, और यहाँ ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं है। तो मेरा सेंटेंस बन गया क्या वह नहीं खाता है, डज he not it. एक और सेंटेंस बना लेते हैं, क्या वह खाती है, इसका सेंटेंस बनेगा डज she eat. क्या वह नहीं खाती है, इसका सेंटेंस बनाने के लिए कुछ नहीं करना है, तीसरे नंबर पर नॉट लगा देना है, डज she और नॉट और इट। मेरा सेंटेंस बन गया क्या वह नहीं खाती है, डज she not eat. वह का प्रयोग लड़का और लड़की दोनों के लिए करते हैं। अगर खाता है तो वह खाता है, यहाँ ही लगाएंगे क्योंकि इससे पता चल रहा है लड़का है, और वह खाती है यहाँ सी लगाएंगे क्योंकि इससे पता चल रहा है वह लड़की है। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने सीखा क्या वाले सेंटेंस में डू को आगे कर लेते हैं, बाकी वैसा ही लिखा जाता है। जैसे क्या मैं जाता हूँ, do I गो। क्या तुम जाते हो, do you go. क्या वे जाते हैं, do they go. क्या हम लोग जाते हैं या क्या हम जाते हैं, do we go. और नहीं वाले सेंटेंस में क्या मैं नहीं जाता हूँ, do I not go. क्या तुम नहीं जाते हो, do you not go. क्या वे नहीं जाते हैं, do they not go. क्या हम लोग नहीं जाते हैं, do we not go. Do not को शॉर्ट में डोंट लिखते हैं। तो मेरा सेंटेंस है क्या मैं नहीं जाता हूँ, do I not go, और शॉर्ट में don't I गो। क्या तुम नहीं जाते हो, do you not go, short में don't you go. क्या हम नहीं जाते हैं, do we not go, और शॉर्ट में don't we go. क्या वे नहीं जाते हैं, do they not go, और शॉर्ट में don't they go. और हम लोगों ने सीखा ही सी नेम it के साथ डज का प्रयोग करते हैं। तो मेरा सेंटेंस है क्या वह जाता है, डज he गो। क्या वह जाती है, डज she गो। क्या राम जाता है, डज राम गो। और नहीं वाले सेंटेंस में क्या वह नहीं जाता है, डज he not go. क्या वह नहीं जाती है, डज she not go. क्या राम नहीं जाता है, डज राम not go.
डज not को शॉर्ट में डजेंट लिखते हैं, पढ़ते हैं, तो एक बार बना लेते हैं। क्या वह नहीं जाता है? डज ही not go और शॉर्ट में डजेंट ही गो। क्या वह नहीं जाती है? डज she not go और शॉर्ट में डजेंट शी गो। क्या राम नहीं जाता है? डज राम नॉट गो और शॉर्ट में डजेंट राम गो। दोस्तों आपको एक और बात बता दें, एक नाम के साथ डज लगता है और एक से अधिक नाम के साथ डू लगता है। तो मेरा सेंटेंस है क्या राम जाता है? डज राम गो। और मेरा सेंटेंस है क्या राम और श्याम जाता है? यहाँ एक से अधिक नाम है तो यहाँ डू लगेगा, do Ram and Shyam go. तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर बताएं। अगले वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं INTERROGATIVE SENTENCE का डब्ल्यू एच फैमिली वाले सेंटेंस, जैसे मैं कहाँ जाता हूँ, तुम कब पढ़ते हो, कब, क्यों, कैसे, यानी डब्ल्यू एच फैमिली वाले सेंटेंस। तब तक के लिए बाय, thank you, Tata. तो दोस्तों ये रहा मेरा आज का होमवर्क जो आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है।
वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें।